नमस्कार दोस्तों, the learner point में आप सभी का स्वागत है। अपन कर रहे थे दोस्तों RPSC 1st Grade History Subject है उसका ओल्ड पेपर 2013 का। ये आरपीएससी की वेबसाइट से दोस्तों डाउनलोड किया गया है, ओरिजिनल पेपर है। ओरिजिनल की से ही इस पेपर को मैं आपको हल करवा रहा हूँ। एक से लेके 50 तक प्रश्न अपन कर चुके हैं। आज एक इक्यावन से लेके 100 तक प्रश्न करेंगे और अंतिम वीडियो में दोस्तों एक सौ एक से लेके डेढ़ सौ तक करेंगे। ऐसे धीरे धीरे करके दोस्तों अपन इतिहास के ओल्ड पेपर करेंगे, फिर अन्य सब्जेक्टों के करते जाएंगे। तो देखिए इक्यावन नंबर प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा। चीन की दीवार का निर्माण किया गया था यूरोपियनों के आक्रमण से बचाव के लिए, हुणों के आक्रमण से बचाव के लिए, पर्यटन केंद्र विकसित करने के लिए, चीन की सीमा स्थापित करने के लिए। तो इसका राइट आंसर दो नंबर हो जाएगा, हुणों के आक्रमण से बचाव के लिए चीन की दीवार का निर्माण किया गया। अगला प्रश्न, अब्बासी खलीफाओं की राजधानी थी। अब्बासी खलीफाओं की राजधानी थी बगदाद, दमिश्क, कॉन्स्टेंटिनोपल, मदीना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बगदाद। अब्बासी खलीफाओं की राजधानी थी बगदाद। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा। संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था? संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था? तो सिंपल सा प्रश्न है, डायरेक्ट उत्तर बताऊंगा, जवाहरलाल नेहरू ने। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा। प्रश्न ये है, मस्तबा क्या है? मस्तबा क्या है? एक प्रकार की कब्र, जस्टिनियन कोड के प्रवर्तक का नाम, एक मिस्र देवता का नाम, यूनानी देवता का नाम। तो चौपन का राइट आंसर हो जाएगा एक प्रकार की कब्र है दोस्तों मस्तबा। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा। प्रश्न ये है, प्राचीन सभ्यता जिसने बारूद का आविष्कार किया वह है रोम, यूनान, मिस्र या चीन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चीन। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा। बिंबिसार और अजातशत्रु के राज्यकाल में मगध की राजधानी थी कौशाम्बी, श्रावस्ती, राजगीर या पाटलिपुत्र। तो छप्पन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? राजगीर। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा। हर्यक वंश का अंतिम शासक था। हर्यक वंश का अंतिम शासक था नागदशक, मुंडक, अनिरुद्ध या उदयनी। सत्तावन का राइट आंसर हो जाएगा नागदशक।
अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा। प्रश्न ये है कि निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प का चयन कीजिए। तो देखिए दोस्तों, ये बौद्ध धर्म के प्रचारक और इधर देश है। उत्तर स्वर्णभूमि, महेंद्र वनवासी, रक्षित, महिषमंडल, महादेव, लंका। तो इसका मिलान करना है हमें। तो चलिए मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ। ये देख लीजिए आपके सामने, ये लीजिए। तो देखिए मैं मिलान कर रहा हूँ दोस्तों। एक का दोस्तों ए हो जाएगा उत्तर स्वर्णभूमि, दो का दोस्तों डी हो जाएगा महेंद्र और संगमित्रा को लंका भेजा था, रक्षित दोस्तों वनवासी भेजा था। फिर देखिए दोस्तों महादेव को महिष मंडल। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा। प्रश्न ये है, अशोक द्वारा धम्म महामात्रों की नियुक्ति का उल्लेख किस शिलालेख में किया गया है? अशोक द्वारा धम्म महामात्रों की नियुक्ति का उल्लेख किस शिलालेख में किया गया है? सेकंड, थर्ड, फोर्थ या फिफ्थ? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चार नंबर ऑप्शन। अशोक द्वारा धम्म महामात्रों की नियुक्ति का उल्लेख किस शिलालेख में किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चौथे में, सॉरी चार नंबर ऑप्शन यानी पांचवें में। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा। प्रश्न ये है दोस्तों कि अशोक के अतिरिक्त देवानाम प्रिय उपाधि धारण करने वाला मौर्य शासक था। अशोक के अतिरिक्त देवानाम प्रिय की उपाधि धारण करने वाला अन्य मौर्य शासक था कुणाल, संप्रति, दशरथ या जालोक। अच्छा प्रश्न है ये। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दशरथ। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा। सारनाथ में बौद्ध स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? सारनाथ में बौद्ध स्तूप का निर्माण किसने करवाया? चंद्रलेखा देवी, असंधि मित्रा, कुमार देवी या अशोक? तो इसका दोस्तों आरपीएससी ने बोनस दिया था। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा। प्रश्न यह है, पतंजलि किस शुंग शासक का पुरोहित था? पतंजलि किस शुंग शासक का पुरोहित था? अग्निमित्र, पुष्यमित्र, वसुमित्र या सुज्येष्ठ? तो बासठ का राइट आंसर हो जाएगा पुष्यमित्र। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा तिरसठ नंबर। ये देख लीजिए दोस्तों, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। इधर देखिए दोस्तों रचनाएं दे रखी है, इधर रचनाकार दे रखे हैं। गाथा सप्तति, बाण यानी बाण भट्ट, मृच्छकटिक, हर्ष, नागानंद, शूद्रक, कादम्बरी हाल।
तो बताना है दोस्तों अपन को। तिरसठ नंबर प्रश्न है ये। ये नीचे वाले ऑप्शन आपको मैं दिखा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, गाथा सप्तति हाल की रचना है। फिर देखिए दोस्तों, मृच्छकटिकम ये क्षुद्रक की है दोस्तों। फिर देखिए दोस्तों, नागानंद ये हर्ष की है, कादम्बरी बाण भट्ट की है। तो इसका करेक्ट आंसर चार वाला ऑप्शन हो जाएगा। गाथा सप्तति हाल की रचना है, मृच्छकटिकम ये क्षुद्रक की है, नाग दशक या नागानंद ये हर्ष की है, कादम्बरी दोस्तों बाण भट्ट की। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा चौसठ नंबर। चौसठ नंबर प्रश्न है दोस्तों कि विशिष्ट सिद्धांत ने एक वर्ष को तीन सौ छियासठ दिन के स्थान पर कितने दिन का बताया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन सौ पैंसठ पॉइंट दो पाँच। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा। प्रतिहार शासक जिसने मैदान तक यानी मेड़ता को अपनी राजधानी बनाया वह था। प्रतिहार शासक जिसने मैदान तक यानी मेड़ता को अपनी राजधानी बनाया वह था तांत, नागभट्ट, भोगदत्त या दद्दा। तो पैंसठ का राइट आंसर हो जाएगा नाग दशक, बी वाला ऑप्शन, सॉरी नागभट्ट दोस्तों, नागभट्ट। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा। कंबुज के अंगोरवाट का निर्माण किस शासक के राज्यकाल में हुआ? कंबुज के अंगोरवाट का निर्माण किस शासक के राज्यकाल में हुआ? सूर्यवर्मा फर्स्ट, सूर्यवर्मा सेकंड, जयवर्मा या कौंडिन्य सेकंड। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सूर्यवर्मा सेकंड, बी वाला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा। निम्न में से कौन सा ग्रंथ महावीर रचित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ महावीर रचित नहीं है? पंच सिद्धांतिका, दस गति का सूत्र, दस गीति का सूत्र, वृहद विवाह पटल, वृहद जातक। तो सड़सठ का राइट आंसर हो जाएगा दस गीति का सूत्र, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा अड़सठ नंबर। अड़सठ नंबर प्रश्न है, आर सी मजूमदार के अनुसार दक्षिणी पूर्वी एशिया में शैलेंद्र साम्राज्य का उदय किस शताब्दी में हो गया था? आठवीं शताब्दी, नौवीं शताब्दी, दसवीं शताब्दी या ग्यारहवीं शताब्दी? तो अड़सठ का राइट आंसर हो जाएगा आठवीं शताब्दी, ए ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा। प्रश्न ये है, प्रश्न ये है दोस्तों, कि कथन है, अकबर ने दहशाला पद्धति को 1580 में लागू किया था। कारण है 1580 के बाद उसके संपूर्ण राज्य में दहशाला व्यवस्था लागू थी। ए और आर दोनों सही है, किंतु आर ए की ठीक व्याख्या नहीं करता। ए और आर दोनों सही है, आर ए की ठीक व्याख्या करता है। ए गलत है, आर सही है, ए सही है किंतु आर गलत है। तो बताइए इसका, तो इसका करेक्ट देखिए दोस्तों बी हो जाएगा। ए और आर दोनों ठीक है, आर ए की ठीक व्याख्या करता है। यानी अकबर ने दहशाला पद्धति 1580 में लागू की, 1580 के बाद उसने संपूर्ण साम्राज्य में दहशाला व्यवस्था लागू की। दोनों ही सही है, आर भी सही है और ए भी सही है और आर ए की ठीक व्याख्या करता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित चित्रकारों में से जहांगीर ने किसे नादिर उज जम्मा की उपाधि प्रदान की थी? अबुल हसन, मंसूर, बिशनदास, मनोहर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अबुल हसन, ए वाला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा। प्रश्न यह है, मुगल काल में बाहर से निर्यात का अधिकतम भाग किस वस्तु का था? सूती वस्त्र, शक्कर, सोना या तांबा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सूती वस्त्र। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा, निम्न को सुमेलित कीजिए। बदायूनी, तारीख शाही, मोत मोतबिन मोतमिंद खान, बादशाहनामा लाहौरी, इकबालनामा जहांगीरी, अहमद यादगार, मुंतखब उत तवारीख। तो सुमेलित करना है दोस्तों, तो एक नंबर है वो करेक्ट हो जाएगा इकहत्तर का, एक नंबर है वो करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। देखिए ए का डी हो जाएगा बदायूनी, बदायूनी मुंतखब उत तवारीख। दो का सी हो जाएगा मोतमिंद खान, इकबालनामा जहांगीरी। तीन का बी हो जाएगा लाहौरी बादशाहनामा, अहमद यादगार का हो जाएगा तारीख शाही। तो बहत्तर का राइट आंसर एक नंबर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा तिहत्तर नंबर प्रश्न यह है, निम्न में से कौन सा शासक दो बार गद्दी पर बैठा था? निम्न में से कौन सा शासक दो बार गद्दी पर बैठा था? जहांगीर, हुमायूं, अकबर या शाहजहां? तो हुमायूं हो जाएगा दोस्तों।
अगला प्रश्न, हुमायूं व खाना के मकबरे की वास्तुकला से प्रेरित होने वाला ताजमहल का वास्तुकार था। हुमायूं व खान ए खाना के मकबरे की वास्तुकला से प्रेरित होने वाला ताजमहल का वास्तुकार था मुहम्मद हनीफ, उस्ताद इंशा, अमानत खान, उस्ताद अहमद। तो चौहत्तर का राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? चार नंबर ऑप्शन, उस्ताद अहमद। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा पिचहत्तर नंबर, मुगल काल में सुखेत मंडी प्रसिद्ध थी। मुगल काल में सुखेत मंडी प्रसिद्ध थी नील उत्पादन केंद्र के रूप में, तांबे की खान के कारण, तलवार निर्माण केंद्र होने के कारण, इरी सिल्क के कारण। तो ये दोस्तों आरपीएससी के द्वारा बोनस दिया गया इसमें स्टार। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा छिहत्तर नंबर। छिहत्तर नंबर प्रश्न है कि अलतमगा जागीर देने का चलन प्रारंभ किया था जहांगीर ने, अकबर ने, शाहजहां ने या औरंगजेब ने? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन जहांगीर ने। अगला प्रश्न देखिए, दीवान ए वजीरात ए कुल नाम से नए पद का गठन किया था शाहजहां ने, औरंगजेब ने, अकबर ने या जहांगीर ने? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अकबर ने किया था। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा प्रश्न, ये है the great from theory of the decline of the Mughal empire का लेखक है Karen Leonard, K A Nizami, P E Roberts, S A A Rizvi. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केरन लियोनार्ड। अगला देखिए उन्यासी नंबर क्वेश्चन, नूरजहां मूलतः निवासी थी इराक, ईरान, सीरिया या तुर्किस्तान? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ईरान की। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा अस्सी नंबर, संगम युग का सर्वाधिक महत्वपूर्ण नगर था मदुराई, पुहार, कावेरीपट्टनम, एरिक एरिकमेडु। तो अस्सी का राइट आंसर दोस्तों स्टार दिया गया आरपीएससी के द्वारा, यानी इसके अंदर बोनस दिया गया। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा इक्यासी नंबर, किस कानून द्वारा भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन समाप्त हुआ? रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर, पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट अठारह सौ अट्ठावन, मार्ले मिंटो एक्ट उन्नीस सौ नौ। तो इसका राइट आंसर जल्दी से आप बताइए क्या होगा इक्यासी का।
तीन number, government of India act अठारह सौ अट्ठावन। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा बयासी नंबर। प्रश्न ये है, निम्नलिखित सूचियों को सुमेलित कीजिए। लक्ष्मीबाई को रंगून निर्वासित कर दिया, तात्या टोपा नेपाल पलायित कर गए, नाना साहब गिरफ्तारी के बाद फांसी, बहादुर शाह युद्ध में मारे गए। तो इनको सुमेलित करना है दोस्तों, कौन सा सही सुमेलित है? तो बयासी नंबर है ये, एक मिनट ऐसे कर देता हूं मैं, तो सुमेलित कीजिए। तो देखिए दोस्तों इसका दो नंबर है वो करेक्ट हो जाएगा, एक का डी लक्ष्मीबाई युद्ध में मारे गए। फिर देखिए दो का सी तात्या टोपा गिरफ्तारी के बाद फांसी। फिर देखिए दोस्तों तीन का बी नाना साहब नेपाल पलायित कर गए, बहादुर शाह जफर रंगून निर्वासित। तो लक्ष्मीबाई युद्ध में मारे गए, तात्या टोपा गिरफ्तारी के बाद फांसी, बहादुर शाह रंगून और नाना साहब दोस्तों नेपाल पलायन कर गए। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा तिरासी नंबर। अंग्रेजों के विरुद्ध रुहेलखंड में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? अच्छा प्रश्न है ये। खान बहादुर खान, शाहजादा फिरोज खान, राजा बेनी माधव सिंह, मोहम्मद हसन खान। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा खान बहादुर खान ने, तिरासी का एक नंबर। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा चौरासी नंबर। निम्नलिखित विद्रोहियों, निम्नलिखित विद्रोहों को उनके घटना वर्षों के साथ सुमेलित कीजिए। देखिए सन्यासी विद्रोह सत्रह सौ तिरसठ से अठारह सौ, ओडिशा के जमींदारों का विद्रोह अठारह सौ चार से अठारह सौ सत्रह, आंध्र के पोलीगारों को विद्रोह अठारह सौ एक से अठारह सौ पाँच, अलीगढ़ के तालुकदारों को विद्रोह अठारह सौ चौदह से अठारह सौ सत्रह। तो इनका सुमेलन करना है दोस्तों चौरासी नंबर क्वेश्चन। तो चलिए मैं इसका करेक्ट आंसर है वो आपको बता देता हूँ। एक नंबर होगा ए बी सी डी, ठीक है, ए बी सी डी, तो ये सारे सुमेलित हैं दोस्तों। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा पिचासी नंबर। कथन है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति असफल रही, कारण ब्रिटिश शासन के विरुद्ध जमींदारों, राजाओं और भूस्वामियों के नेतृत्व में राजनीतिक प्रतिरोध सफल नहीं हो सकता था। तो बताना है आपको इसका राइट आंसर। इसका दोस्तों एक नंबर ही हो जाएगा, ए और आर दोनों सही है, आर ए की ठीक व्याख्या करता है। छियासी नंबर देखिए, आर्य समाज के सिद्धांत और आर्य समाज के सिद्धांत और कार्यक्रम के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य नहीं है? पलायनवाद और भाग्यवाद दर्शन का अस्वीकार, विधवा विवाह का विरोध, मूर्ति पूजा का विरोध, अंतरजातीय विवाह को प्रोत्साहन।
तो विधवा विवाह का विरोध, यह है सत्य दोस्तों, समर्थक थे, विरोध विरोधी नहीं थे। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा सतासी नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? कौन सा युग्म सही सुमेलित है? रानाडे वेदांत कॉलेज, फिर देखिए शिवदयाल, राधा स्वामी सत्संग, देवेंद्र टैगोर, भारतीय ब्रह्म समाज, केशव चंद्र सेन आदि ब्रह्मा समाज। इसमें दोस्तों बोनस दिया गया आरपीएससी के द्वारा। अगला प्रश्न देखिए अट्ठासी नंबर, अट्ठासी नंबर है कोलकाता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? जेम्स ग्रांट ने, विलियम जोन्स ने, चार्ल्स ग्रांट ने, जॉन शोर ने। तो अट्ठासी का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों विलियम जोन्स ने। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस वर्ष अपने संविधान को अंगीकृत किया? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस वर्ष संविधान को अंगीकृत किया? ऑप्शन आपके सामने है, मैं इसका राइट आंसर बताऊंगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अठारह सौ निन्यानवे में। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों नब्बे नंबर आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? वुड डिस्पेच अठारह सौ चौपन, हंटर कमीशन अठारह सौ बयासी से अठारह सौ तिरासी, सेल्डर यूनिवर्सिटी कमीशन अठारह सौ अट्ठावन, हार्टोग शिक्षा समिति उन्नीस सौ उनतीस। तो सेल्डर यूनिवर्सिटी कमीशन अठारह सौ अट्ठावन ये सुमेलित नहीं है, बाकी सारे सुमेलित है। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा, होम रूल आंदोलन चलाने वाली होम रूल लीग की संख्या थी। होम रूल आंदोलन चलाने वाली होम रूल लीग की संख्या थी एक, दो, तीन या चार। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों दो। अगला प्रश्न, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय निम्नलिखित में से कौन सा गवर्नर जनरल था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय निम्नलिखित में से कौन गवर्नर जनरल था? Lord Chelmsford, Lord Dalhousie, Lord Dufferin, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लॉर्ड डफरिन। डफरिन। जब कांग्रेस की स्थापना हुई थी उस टाइम डफ बजे थे, डफरिन था। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा तिरानवे नंबर, बंगाल में 1818 में सबसे पहले प्रकाशित होने वाले समाचार पत्र का नाम था। बंगाल में प्रकाशित होने वाले 1818 में प्रकाशित होने वाले सबसे पहले समाचार पत्र का नाम था। तो इसमें दोस्तों आरपीएससी ने बोनस दिया था। क्या दिया था? बोनस स्टार। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा। प्रश्न ये है चौरानवे नंबर, कांग्रेस के किस अधिवेशन में स्वदेशी का प्रस्ताव स्वीकार किया गया था? अच्छा प्रश्न है।
मद्रास के 1903, बम्बई के 1904, बनारस के 1905, कलकत्ता के 1906। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बनारस के 1905 के अधिवेशन में। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा पिचानवे नंबर प्रश्न ये है, ब्रिटेन द्वारा भारत में किए गए निम्नलिखित प्रयोगों में से सबसे कम अवधि वाला चला। इंडियन काउंसिल एक्ट 1861। ब्रिटेन द्वारा भारत में किए गए निम्नलिखित प्रयोगों में से सबसे कम अवधि तक कौन सा प्रयोग चला था? इंडियन काउंसिल एक्ट 1861, इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ बानवे, इंडियन काउंसिल एक्ट 1909, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इंडियन काउंसिल एक्ट 1909। अगला प्रश्न देखिए, पिएता क्या है? पिएता क्या है? रोमन कानूनों की एक संहिता का नाम, इरेस्मस रचित एक पुस्तक का नाम, पोप के लिए निर्धारित आचार संहिता, माइकल एंजेलो द्वारा बनाई गई मूर्ति। तो पिएता दोस्तों माइकल एंजेलो द्वारा बनाई गई एक मूर्ति है। अगला प्रश्न देखिए सतानवे number, justification by faith alone सिद्धांत का प्रवचन किसने किया? तो मार्टिन लूथर ने किया। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा, औद्योगिक क्रांति पद का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? औद्योगिक क्रांति पद का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो जे ए ब्लॉकी ने। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा। प्रश्न ये है, बोस्टन टी पार्टी की घटना कब हुई थी? बोस्टन टी पार्टी की घटना कब हुई? 1773 में। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा। प्रश्न ये है, निम्नलिखित में से कौन यूएसए की स्वतंत्र घोषणा की स्वतंत्र घोषणा के मसौदे को तैयार करने वाली समिति का सदस्य नहीं था? जेफरसन, फ्रैंकलिन, जॉर्ज वॉशिंगटन या शर्मन? तो जॉर्ज वॉशिंगटन सदस्य नहीं था। तो ये थे दोस्तों इक्यावन से लेकर 100 प्रश्न RPSC 1st Grade History 2013 का जो ओल्ड पेपर है उसके। अगले और अंतिम वीडियो में दोस्तों अपन RPSC 1st Grade History 2013 के पेपर को संपूर्ण कंप्लीट कर लेंगे 101 से लेके 150 तक। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।